अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरह से compressed sheet mask को अपने स्किन टाइप के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। ये compressed sheet mask Koreans ने इंट्रोड्यूस किए हैं और ये इस तरह से टैबलेट फॉर्म में दिखते हैं, बट जब हम इन्हें किसी लिक्विड सोल्यूशन में डालते हैं तो ये इस तरह से स्वेल हो जाते हैं और ओपन करने पर sheet mask की तरह दिखते हैं। इस compressed sheet mask का एक फ़ायदा तो ये है कि आप अपने स्किन टाइप के हिसाब से सोल्यूशन बना सकते हैं और दूसरा फ़ायदा ये है कि sheet mask की हेल्प से आपको जो सोल्यूशन होगा वो आपकी स्किन में डीपली पेनेट्रेट करेगा और मैक्सिमम रिजल्ट देगा। तो सबसे पहले मैं आपको तीन तरह के सोल्यूशन बनाना सिखाती हूँ जो कि तीन अलग अलग स्किन टाइप्स के लिए हैं। बट बिफोर that, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरे आने वाले तमाम न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। So let's get started. तो पहली रेमेडी मैं बता रही हूँ dry स्किन वालों के लिए। इसमें हमें चाहिए four tablespoons of raw milk, यानी कि कच्चा दूध। आप चाहें तो गाय का ले लें या फिर बकरी का, जो आपके पास अवेलेबल हो। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे one teaspoon of honey. Milk में होते हैं vitamin B, alpha hydroxy acids, calcium and antioxidants, जो कि स्किन के लिए बहुत एसेंशियल होते हैं। मिल्क स्किन को डीपली नरिश भी करता है और शहद स्किन को एक्सट्रीमली मॉइस्चराइज करता है और स्किन को ग्लोइंग बनाता है और इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं। सेकेंड रेमेडी के लिए हमें चाहिए green tea. Four tablespoons of green tea लेंगे और इसमें ऐड करेंगे one teaspoon of glycerine. Next हम इसमें ऐड करेंगे half teaspoon of aloe vera gel. Aloe vera gel ज़्यादा इसलिए नहीं लेना क्योंकि अगर हम ज़्यादा लेंगे तो ये लिक्विड सोल्यूशन नहीं रहेगा, ये एक पेस्ट लाइक बन जाएगा और हमें लिक्विड फॉर्म में चाहिए। ये रेमेडी acne prone skin और एंटी एजिंग दोनों के लिए है क्योंकि हमने इसमें ऐड की है ग्रीन टी जो कि एक्नी के अगेंस्ट फाइट करती है और इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं। उसके अलावा हमने इसमें ऐड की है ग्लिसरीन जो कि पिंपल्स एंड एक्नी को ख़त्म करने में हेल्प करती है और स्किन से एजिंग के साइंस जैसे कि रिंकल्स एंड फाइन लाइंस को रिमूव करती है। ग्लिसरीन ऑल स्किन टाइप्स के लिए होती है, यानी कि आपकी स्किन टाइप जो भी हो आप ग्लिसरीन यूज़ कर सकते हैं। और एलोवेरा जेल स्किन को हाइड्रेटेड रखता है और स्किन से रेडनेस और इचिनेस को रिमूव। ये थर्ड रेमेडी है ऑल स्किन टाइप्स के लिए, यानी कि आप सब इसे यूज़ कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए four tablespoons of rose water और इसमें ऐड करेंगे हम कोई भी फेशियल ऑयल या फिर सीरम, जो भी आप यूज़ कर रहे हो। मैं यहाँ पे क्लेयर्स का सीरम ले रही हूँ, आप कोई भी सीरम यूज़ कर सकते हैं या कोई भी facial oil. Four to five drops of serum मैं इसमें ऐड करूँगी।
आप चाहें तो इस सीरम की जगह विटामिन ई ऑयल का एक कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं। इस रेमेडी से आपकी skin soft, supple and glowing रहेगी। तो तीन तरह की रेमेडीज़ मैंने आपको बता दी हैं। अब मैं आपको ये compressed sheet mask डाल के दिखाऊंगी। तो इस वक्त मेरी स्किन dry हो रही है तो मैं मिल्क एंड हनी वाला सोल्यूशन लूँगी। इस tablet like compressed sheet mask को मैं इसके अंदर डालूंगी और आप देख सकते हैं ये किस तरह से इमीडिएटली स्वेल हो गया है और अपने अंदर इसने इस सोल्यूशन को एब्जॉर्ब करना स्टार्ट कर दिया है। आप इस सोल्यूशन में इसको एक मिनट तक रखेंगे, उसके बाद आप जो एक्स्ट्रा लिक्विड है वो उसे स्क्वीज़ आउट करके अपने फेस पर इस मास्क को लगा लेंगे फॉर अबाउट ट्वेंटी मिनट्स। आपको मिनिमम ट्वेंटी मिनट्स इसको लगाना है for maximum result. Okay guys, that's it for today's video. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में with another exciting topic. Till then take care and stay beautiful.
Please like video.